नमस्कार भाइयों, welcome आप सभी का। तो भाइयों आज हम बात करेंगे एशिया कप का बारहवां मैच India vs Bangladesh के बीच आर प्रेमदासा स्टेडियम Colombo में दोस्तों ये मैच खेला जाएगा, जहां पर इस टूर्नामेंट के जो लास्ट के तीन चार मैच खेले जा चुके हैं। तो देखेंगे कि पिच रिपोर्ट्स क्या है, कितने विकेट्स गिरे हैं, कितने पेसर्स को लेना है या स्पिनर्स को लेना है, बैट्समैन में किसको लेना है। टीम इंडिया फाइनल में पहुंच चुका है तो टीम इंडिया को ही फेवर मानकर हम अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो दोस्तों फैंटेसी की बात करें तो विकेट्स कीपर में आज तीन ऑप्शन है। लोकेश राहुल हो गए इंडिया की तरफ से, दूसरे ईशान किशन हो गए, बांग्लादेश की तरफ से लिटोन दास हो गए। सभी लोग लोकेश राहुल को अपनी टीम में लेकर चल रहे हैं, जबकि लिटोन दास और Ishan Kishan trump card players हो सकते हैं, काफी लो सिलेक्शन। उसी तरह से बैट्समैन में भी कुछ ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स है। ऑलराउंडर में अक्षर पटेल है दोस्तों, जिसका सिलेक्शन पांच परसेंट के आसपास है और इंपॉर्टेंट हो सकता है, खासतौर पर बात करें ग्रैंड लीग की टीम की। उसी तरह से बॉलर्स में भी कोई ना कोई ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स होगा, उसको हम देखेंगे कि कौन सा वो ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स है। यानी दोस्तों पांच ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हम यहां से निकालेंगे और उन पांच में से हम अपनी टीम में तीन ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स को यूज करेंगे। अगर ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो स्मॉल लीग की टीम में हम सिर्फ एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स को यूज करेंगे। स्मॉल लीग की टीम में और ग्रैंड लीग की टीम में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन कौन सा ठीक रहेगा, क्योंकि कैप्टन वाइस कैप्टन बेहद जरूरी है स्मॉल लीग की टीम के लिए भी और ग्रैंड लीग की टीम के लिए भी। तो आज भी यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर होगा, जैसे कि हम लास्ट मैचों से यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हुए आ रहे हैं और सक्सेस भी हो रहा है। लास्ट मैच जो खेला गया तो उसमें बेन स्टोक्स कैप्टन था, एक सौ बयासी रन बनाए। ट्रेंट बोल्ट वाइस कैप्टन था, पांच विकेट लिए। उसी तरह से कुलदीप यादव इंडिया की तरफ से हम बैक टू बैक उसको वीसी बनाते हुए नजर आ रहे हैं। तो हर मैच में सेव कैप्टन भी होता है और वाइस कैप्टन भी होता है। तो आज के मैच में सारी बातें करेंगे, ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स की भी बात करेंगे, सेफ कैप्टन की भी बात करेंगे, रिकॉर्ड्स की भी बात करेंगे और किस प्लेयर्स को हमको अपनी टीम में लेना है वो भी बात करेंगे दोस्तों। और साथ के साथ गिव भी आप लोगों के लिए फिर से रहेगा, पांच हजार रुपए का गिव है। बस आपको वीडियो को पूरी देखना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले पिच रिपोर्ट्स की। पिच रिपोर्ट्स की बात करें तो आर प्रेमदासा स्टेडियम में मैच खेला जाएगा, जहां पर दोस्तों अभी श्रीलंका और पाकिस्तान का मैच खेला जा रहा है। तो आप लोग देख लीजिएगा उस मैच में कितना स्कोर्स बनता है। वैसे पिच की बात करें एक सौ बत्तीस मैच खेले जा चुके हैं, छिहत्तर फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने विन किए हैं और छप्पन मैच सेकंड टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने विन किए हैं। हालिया दिनों में जो इस एशिया कप के मैच खेले गए हैं सभी के सभी मैच दोस्तों फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने विन किया है। चेजिंग करना यहाँ पर मुश्किल है। एक तो पॉइंट्स आपको ये बात ध्यान में रखनी है। एवरेज स्कोर्स की बात करें तो दो सौ तैंतालीस से दो सौ पैंतालीस के बीच यहाँ पर एवरेज स्कोर्स है। वहीं पर हाई स्कोर तीन सौ पिचहत्तर इस पिच पर जा चुका है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें दो सौ से नीचे इक्कीस बार, दो सौ से ढाई सौ के बीच बावन बार, ढाई सौ से तीन सौ के बीच सैंतीस बार और तीन सौ से ऊपर बाईस बार स्कोर्स बना। सबसे ज्यादा जो स्कोर्स बनता है ना दोस्तों इस पिच पर दो सौ से ढाई सौ के बीच बनता है, जो कि बावन बार स्कोर्स बना। पिच की बात करें थोड़ी बैलेंस टाइप की विकेट्स है, जिस पर अगर बैट्समैन टिक जाते हैं तो बड़ा स्कोर्स भी कर जाते हैं। और बैट्समैन अगर जल्दी आउट हो जाते हैं और पिच से अगर बॉलर्स को मदद मिलती है ना, तो कितनी भी बड़ी टीम हो उसके विकेट्स यहाँ पर अच्छे खासे गिर जाते हैं, जैसा कि लास्ट मैचों में हुआ है। जो यहाँ पर लास्ट मैच इस टूर्नामेंट के खेले गए उनकी बात करें ना, जो इंडिया वर्सेस श्रीलंका का लास्ट मैच हुआ था, इंडिया स्ट्रॉन्ग टीम थी, दो सौ तेरह रन पर दोस्तों ऑल आउट हो गई। श्रीलंका एक सौ बहत्तर पर ही ऑल आउट हो गई। पेसर्स को चार विकेट्स है और स्पिनर्स को इस मैच में सोलह विकेट्स मिले। इंडिया और पाकिस्तान का मैच था, टॉप ऑर्डर स्टिक गया तो इंडिया ने तीन सौ छप्पन रन बना दिए इस मैच में और सिर्फ दो ही विकेट्स गिरी थी, जबकि पाकिस्तान एक सौ अट्ठाईस रन पर सिमट चुकी थी। इस मैच में दोस्तों पेसर्स को चार विकेट्स मिले थे और स्पिनर्स को छह विकेट्स, यानी कि स्पिनर्स को ही यहाँ पर ज्यादा विकेट्स मिलती है। श्रीलंका बांग्लादेश का एक और मैच हुआ, दो सौ सत्तावन का स्कोर, नौ विकेट्स, बांग्लादेश दो सौ छत्तीस पर ऑल आउट। इस मैच में पेसर्स को थोड़ी ज्यादा विकेट्स मिली, स्पिनर्स को कम। दो सौ अड़सठ का स्कोर इस मैच में हुआ और अफगानिस्तान दो सौ दस रन पर ऑल आउट हो गया। यानी कि जो रिसेंट मैच चले हुए हैं, बॉलिंग में बात करें पेसर्स को भी हेल्प है थोड़ी, आप मान सकते हो स्पिनर्स को थोड़ी ज्यादा हेल्प है, बैट्समैन को जरूर हेल्प रहेगी। अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता है तो इंडिया तीन सौ का स्कोर इस पिच पर कर सकता है, क्योंकि एक तो टीम इंडिया के ऊपर अभी प्रेशर नहीं है, उसने लास्ट मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया और एशिया कप के फाइनल में भी जा चुकी है, तो टीम इंडिया तीन सौ का स्कोर इस पिच पर कर सकता है, जैसे इस मैच में किया था। तो तीन सौ साढ़े तीन सौ आप मान सकते हो इस मैच में अगर टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता तो। और विकेट्स भी इंडिया के पांच से छह के आसपास जाएंगे, ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है। अब बांग्लादेश फर्स्ट बैटिंग करता तो बांग्लादेश दो सौ के आसपास ही स्कोर करेगा, हो सकता है दो सौ से कम के रन अंदर भी आउट हो जाए या दो सौ बीस तीस रन बना सकता है। ऑल आउट होगा बांग्लादेश, ये बात कंफर्म है, तकरीबन चांसेस है कि बांग्लादेश के विकेट सारे गिरेंगे गिरेंगे। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए हमको अपनी टीम बनानी है। तो दोस्तों अब विकेट्स कीपर एक ही लेकर चलूंगा, क्योंकि एक वीक टीम है, एक स्ट्रॉन्ग टीम है और वीक टीम ऑल आउट होनी है, तो ऑल आउट होगी, ज्यादा विकेट्स गिरेंगे तो बॉलर्स के साथ ज्यादा जाएंगे। विकेट कीपर मैं एक ही लेकर चलूंगा। अगर टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग करती है तो आप दो विकेट कीपर ले सकते हो ग्रैंड लीग की टीम में, नहीं तो एक विकेट कीपर आज बेस्ट हो सकता है। ऑलराउंडर की बात, बैट्समैन की बात करें, तीन बैट्समैन ले सकते हैं। अगर आप दो बैट्समैन ले रहे हो ना दोस्तों, फिर आप दो विकेट कीपर लो, क्योंकि विकेट कीपर में ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स यूज कर सकते हैं हम, चाहे वो ईशान किशन हो चाहे वो लिटन दास हो। इसीलिए अगर ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स को यूज कर रहे हो तब हम दो विकेट कीपर ले सकते हैं। अगर आप एक विकेट कीपर ले रहे हो तो हम तीन बैट्समैन ले सकते हैं। अगर मैं दो विकेट कीपर ले रहा हूं तो फिर मैं दोस्तों दो ही बैट्समैन लूंगा। ऑलराउंडर दोस्तों मैं तीन या चार लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो आज ऑलराउंडर में इंडिया की तरफ से बात करें ना, हार्दिक पांड्या और जडेजा, उनके पास मौका नहीं है आज के मैच में। मौका मतलब हो सकता है हार्दिक पांड्या आज बॉलिंग ना करे या सिर्फ दो तीन ओवर बॉलिंग करे। उसी तरह से जडेजा भी तीन से चार ओवर या पांच छह ओवर जडेजा पूरे ओवर बॉलिंग कर भी सकते हैं, लेकिन फिर भी उतनी शायद अपॉर्चुनिटी ना हो, क्योंकि जडेजा बॉलिंग उस सिचुएशन में करेंगे अगर बांग्लादेश परफॉर्मेंस कर सकता है। हो सकता है इंडिया के बॉलर्स ही सिराज, जसप्रीत बुमराह और कुलदीप यादव जिस तरह की फॉर्म में है ना, तो पांड्या और शायद जडेजा की आज ज्यादा ओवर की जरूरत ना पड़े, वही उनको आउट कर सकते हैं। इसीलिए मैं दो विकेट, दो ऑलराउंडर को अपनी टीम में लूंगा, जो मेहंदी हसन मिराज और साकिब अल हसन हो सकते हैं। चाहो तो आप तीन ऑलराउंडर भी ले सकते हो, क्योंकि हार्दिक पांड्या और जडेजा में से एक को लेना चाहो तो एक को ले भी सकते हो, क्योंकि दोनों के ऊपर थोड़ा रिस्क भी रहेगा। लेकिन मेरे हिसाब से दो विकेट ऑलराउंडर अच्छे खासे रहेंगे। बॉलर्स हम चार लेकर चल सकते हैं, तीन लेकर चल सकते हैं, कुछ इस तरह का हमारी टीम का स्ट्रक्चर हो सकता है, चाहे वो स्मॉल लीग की टीम और ग्रैंड लीग की टीम हो। अब बात करेंगे दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात तो हमने करे ली। इंडिया स्ट्रॉन्ग टीम है, इंडिया के ही फेवर में हम टीम बनाएंगे और इंडिया ही विन करने वाली है। अड़तीस मैच दोनों के बीच खेले जा चुके हैं, जिसमें से इकतीस मैच विन किए हैं इंडिया ने। इंडिया ही स्ट्रॉन्ग टीम है, तो इंडिया के फेवर में हम टीम बनाएंगे। हमारी जो टीम का कॉम्बिनेशन होगा, देखो सात खिलाड़ी मैं लेकर चलूंगा इंडिया की तरफ से और चार खिलाड़ी मैं लेकर चलूंगा बांग्लादेश की तरफ से। बांग्लादेश थोड़ी वीक टीम भी है, तो इसलिए चार खिलाड़ी यहां से हम लेकर चल सकते हैं। चाहो तो किसी टीम में, बहुत कम टीमों में आप पांच खिलाड़ी बांग्लादेश के लेकर चल सकते हो, यानी कि मैं लेकर चलूंगा वो मैं आपको बताता हूं। यानी कि कुछ टीमों में मैं पांच खिलाड़ी बांग्लादेश के और छह खिलाड़ी इंडिया के लेकर चल सकता हूं, नहीं तो ज्यादातर टीमों में सात चार का कॉम्बिनेशन के साथ ही दोस्तों मैं अपनी टीम बनाने वाला हूं। अब बात करते हैं कि सात खिलाड़ी कौन से इंडिया की तरफ से लेने हैं, तो उससे पहले इंडिया की प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं दोस्तों। रोहित शर्मा, शुभमन गिल ओपनिंग कर रहे हैं, विराट कोहली, लोकेश राहुल, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, ये इनकी प्लेइंग इलेवन है दोस्तों। देखो प्रेडिक्शन करने से पहले आपको कुछ ऐसी बातों के बारे में बात करनी होती है, सोचना होता है जो कि मैच के दौरान होने वाली है। जैसे हमने बात की कि हो सकता है आज हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा ज्यादा और बॉलिंग ना करे, कुछ इस तरह का सिक्स सेंस आपको यूज करना होता है। देखो आपको अगर कुछ अलग लगता है तो आप उसको ट्राई कर सकते हैं। अब बॉलिंग की बात करें ना, मेरे हिसाब से आज के मैच में बुमराह, कुलदीप यादव और सिराज ये पूरे पूरे ओवर करते हुए दिखाई देने वाले हैं और मोस्टली विकेट भी यही लेने वाले हैं, तो इसलिए ऑलराउंडर की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अक्षर पटेल से टीम इंडिया पांच छह ओवर करवाएगी क्योंकि वीक टीम के खिलाफ मैच है, और अक्षर पटेल पांच छह छह ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। अगर अक्षर पटेल पांच से छह ओवर बॉलिंग करते हैं, क्योंकि एक तो टीम इंडिया एशिया कप के फाइनल में पहुंच चुकी है, तो इसलिए अक्षर पटेल को आज टीम आजमाएगी। जो सिक्स सेंस है, जो उसको जो हमने बात की थी कि मैच के बारे में कुछ सोचना होता है, तो अक्षर पटेल का सिलेक्शन तीन परसेंट है और ये पांच से छह ओवर बॉलिंग कर सकता है। फिर बात करते हैं जडेजा भी पांच ओवर के आसपास बॉलिंग कर सकते हैं और हार्दिक पांड्या तीन से चार ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। अगर बांग्लादेश पूरे ओवर खेलती है तो पचास ओवर का मैच करती है, तो अगर बांग्लादेश ऑल आउट होते हैं तो ये तीन ही ज्यादा विकेट्स लेंगे। जैसे कुलदीप यादव ने चार विकेट से एक मैच में ली, तीन विकेट से एक मैच में ली, तो ज्यादातर विकेट यही ले सकते हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखना। अब बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की और किस खिलाड़ी को हमको अपनी टीम में लेना है। रोहित शर्मा और शुभमन गिल ओपनिंग कर रहे हैं दोस्तों, इन दोनों में से एक कोई मैं लेकर चलता हूं, आपको पता है।
देखो स्मॉल लीग की टीम में आप दोनों को लेकर चलो, क्योंकि सामने वीक टीम है और ये दोनों अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। खासतौर पर टीम इंडिया चेजिंग कर रहा तब हम दोनों को ले सकते हैं। रोहित शर्मा तिरपन, छप्पन, चौहत्तर यानी कि फॉर्म में आ चुके हैं, बड़ी इनिंग्स नहीं खेल पा रहे हैं लेकिन उतनी छोटी भी नहीं है, पचास रन बना रहे हैं तो काफी अच्छा। फिर दोस्तों बात कर लेते हैं शुभमन गिल को। देखो लास्ट मैच में मैंने ड्रॉप किया, इस मैच में मैं शुभमन गिल को दोस्तों जरूर लेकर चलूंगा। कुछ टीमों में हो सकता है मैं रोहित शर्मा को ड्रॉप करूं लेकिन शुभमन गिल को जरूर ट्राई करूंगा, या फिर मैं विराट कोहली को ड्रॉप करता हूं तब मैं शुभमन गिल को ट्राई करूंगा। आज के मैच में मैं शुभमन गिल को लेकर चलूंगा, बाकी पिछले मैचों में मैंने ड्रॉप किया हुआ था। चाहो तो दोनों को भी ले सकते हो, स्मॉल लीग की टीम में तो दोनों ही लेने पड़ेंगे, ग्रैंड लीग की टीम में एक को ले सकते हो या दोनों को भी ले सकते हो, क्योंकि बांग्लादेश के पास ज्यादा अच्छे बैट्समैन हैं जो बड़ा स्कोर कर सकते हैं। इसलिए अगर दो दो बैट्समैन ले रहे हो आप, और खासतौर पर चेजिंग करते वक्त आप दो बैट्समैन ले सकते हो। अगर दो बैट्समैन ले रहे हो, रोहित और शुभमन गिल में से एक को लो, एक विराट कोहली के साथ आप जा सकते हैं। फिलहाल आप चाहो तो स्मॉल लीग की टीम में दोनों को ले सकते हो और ग्रैंड लीग की टीम में भी आप दोनों को लेना चाहो तो दोनों को ले सकते हो, अगर टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता तो। विराट कोहली दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो तीन मैचों में से दो मैचों में फ्लॉप रहे हैं, एक मैच में शतक लगा। रिकॉर्ड्स आपको इसके अच्छे ही मिलेंगे, बढ़िया प्लेयर है, फर्स्ट बैटिंग के केस में अच्छा खासा रहेगा। देखो कैप्टन वाइस कैप्टन मैं विराट कोहली को नहीं बनाना बनाने वाला, चलेगा विराट कोहली, रन बनाएगा, जो प्रेडिक्शन मेरे हिसाब से वही रन बनाएगा, पचास के आसपास, पचास रन बना सकता है, पचपन रन बना सकता है, यानी कि चालीस से साठ रनों के अंदर विराट कोहली रन बनाएगा। टीम में जरूर रखूंगा, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन आज मैं नहीं रखूंगा। मेरे को जो प्रेडिक्शन, मेरा जो सक्सेस बता रहा, तो मेरे हिसाब से चालीस से साठ रन के अंदर विराट कोहली रन बनाएगा। आप अगर आपको लगता है कि बड़ी इनिंग्स खेलेगा विराट कोहली तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। हाँ टीम में मैं लेकर चलूंगा, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन मैं नहीं बनाऊंगा। और दोस्तों लोकेश राहुल फर्स्ट बैटिंग के केस में अच्छे खासे पिक करेंगे, सेकंड बैटिंग के केस में आप ड्रॉप करना चाहो ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो। रिसेंट फॉर्म अच्छी है, उनतालीस रन एक सौ ग्यारह रन, फर्स्ट बैटिंग के केस में अच्छे खासे पिक करेंगे। और फर्स्ट बैटिंग के केस में ना ये वीसी भी एक अच्छे खासे पिक करेंगे, विकेट कीपिंग से पॉइंट्स देंगे, प्लस पॉइंट्स अच्छे खासे दे सकते हैं, रन बना सकते हैं। रिसेंट फॉर्म अच्छी है, रिकॉर्ड्स भी अच्छे हैं, चाहे वो हेड टू हेड हो चाहे वेन्यू हो। वेन्यू पर उनासी का एवरेज है, हेड टू हेड तैंतालीस का है, ओ डी आई में पैंतालीस का एवरेज है। तो अच्छे वीसी के और एक कम सिलेक्शन में, क्योंकि सभी लोग रोहित शर्मा, गिल और विराट कोहली को ही ज्यादातर सी वी सी बना रहे हैं। फिर उसके बाद कोई पांड्या को, कोई जडेजा को, या बुमराह, सिराज और कुलदीप यादव को वीसी बना जा रहा है। तो कहीं ना कहीं लोकेश राहुल वीसी ऑप्शन जरूर रहेंगे फर्स्ट बैटिंग के केस में। सेकंड बैटिंग के केस में आप जीएल मेन को ड्रॉप भी कर सकते हो और फर्स्ट बैटिंग के केस में आप जीएल मेन को वीसी भी बना सकते हो, यानी कि मैं वीसी बना के चलूंगा। फिर बात करते हैं दोस्तों ईशान किशन की।
काफी लो सिलेक्शन है, दस परसेंट से बीस परसेंट मान के चलो सिलेक्शन लेने वाला है। फर्स्ट बैटिंग के केस में ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पर ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स होगा फर्स्ट बैटिंग के केस में। तैतीस रन, बयासी रन, सत्ताईस रन, सतहत्तर रन, पचपन रन। रिकॉर्ड्स अच्छे खासे हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स भी अच्छा खासा, तो अच्छा खासा पिक है आपके लिए रह सकता है। बात करें तो देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें ना, एक मैच खेला ईशान किशन ने बांग्लादेश के खिलाफ, आपको याद होगा, और जिसमें कोहली ने और ईशान किशन ने दोनों ने शतक लगाया था और इसने तो दो सौ दस रन बनाए थे, डबल सेंचुरी लगाई थी। एक तो ये कारण है, ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है, लेकिन आपको इसको यूज करना है ना दोस्तों ईशान किशन को, तो आपको लोकेश राहुल को ड्रॉप करना होगा, या फिर आप दो विकेट कीपर ले रहे हो तो फिर आपको शुभमन गिल, रोहित शर्मा और विराट कोहली में से एक को ड्रॉप करना होगा, चाहो तो दो को भी ड्रॉप कर सकते हो, तब आपको इसको यूज कर सकते हो। और खास तौर पर फर्स्ट बैटिंग में ही इसको यूज कर सकते हो। चालीस पचास रन बना सकता है, पिछले मैच में भी तैंतीस रन बनाए, बड़ी इनिंग्स भी खेल सकता है, लेकिन थोड़ा काबू नहीं करता अपनी बैटिंग पर, हिटिंग करने के चक्कर में विकेट फेंक देता। अगर अच्छे से खेलता तो बड़ा स्कोर कर सकता। ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है ईशान किशन इंडिया की तरफ से, पहला ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स इंडिया की तरफ से जो लो सिलेक्शन में जिसको कोई नहीं ले रहा वो ईशान किशन हो सकता है। हार्दिक पांड्या सेफ ऑप्शन रहेगा और फिलहाल मैं स्मॉल लीग की टीम में ड्रॉप कर रहा हूं हार्दिक पांड्या को। ग्रैंड लीग की टीमों में भी हो सकता है मैं ड्रॉप करके चलूं, लेकिन कुछ टीमों में आप चाहो तो ट्राई कर लेना। रिसेंट फॉर्म ठीक है, पांच रन, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। बॉलिंग शायद बैटिंग तो ना आए, छह नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है और आ भी सकती है, क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, ये बात भी ध्यान में रखनी है। तो फिर भी मेरे हिसाब से बैटिंग आने के कम चांसेस हैं, आती भी है तो बीस पच्चीस रन बनाएगा, क्योंकि टॉप ऑर्डर अच्छी फॉर्म में है, शुभमन गिल भी ठीक ठाक है, कोहली भी है और रोहित शर्मा, लोकेश राहुल अच्छी फॉर्म में है। उसके बाद ईशान किशन हो गए, तो यहाँ तक बैटिंग आने के थोड़े कम चांसेस है, लेकिन आ सकती है, कुछ भी हो सकता है, हो सकता है टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो आ सकती है। फिर भी मेरे हिसाब से उतने अच्छे पिक नहीं देंगे। तीन से चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, एक आधा विकेट निकाल रहे हैं, एक विकेट तो निकाल रहे हैं हर मैच में, तो ये ठीक ठाक ऑप्शन है, देख लेना आप लोग, क्योंकि ऑलराउंडर पर आज कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि वीक टीम है। अगर इंडिया के बॉलर चल गए ना तो फिर पांड्या से ज्यादा पॉइंट्स की उम्मीद नहीं करना, अगर वो विकेट ले जाते हैं तो देख लेना आप लोग। फिलहाल लेकर चलना चाहो तो चल भी सकते हो, वो आपकी टीम का कॉम्बिनेशन रहेगा कैसा है। जडेजा दोस्तों पिच पर स्पिनर्स को हेल्प है, तो कहीं ना कहीं आप जडेजा को जरूर ट्राई कर सकते हो। चार रन, दो विकेट, तीन विकेट, चौदह रन, आठ विकेट, आठ रन, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, बंडल में विकेट लेता, लेकिन आज मैं जडेजा को भी ड्रॉप करके चलूंगा। दोनों ऑलराउंडर को ड्रॉप कर रहा हूं मैं स्मॉल लीग की टीम में। ग्रैंड लीग की टीम में मैं एक को लेकर चलने वाला हूं। अक्षर पटेल को मैं जरूर ट्राई करूंगा दोस्तों, खासतौर पर जी एल में, ग्रैंड लीग की टीम में। देखो मैंने पांड्या को ड्रॉप किया, मैंने जडेजा को ड्रॉप किया, फिर मैंने अक्षर पटेल को लिया। अक्षर पटेल पांच ओवर आज बॉलिंग करता ना दोस्तों, एक विकेट तो ये लेगा ही लेगा, एक विकेट तो अक्षर पटेल आज लेगा ही लेगा, दो विकेट्स भी ले सकता है अक्षर पटेल की बात करें, इसलिए ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स रहेगा अक्षर पटेल इस मैच में। अगर दस ओवर पूरे कर गया तो फिर तो दो विकेट्स हैं यही, पांच ओवर में एक या दो विकेट्स अक्षर पटेल ले सकता है, प्लस बैटिंग आती है तो बीस तीस रन भी बना सकता है। तो इसलिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स रहेगा, खासतौर पर ग्रैंड लीग में आप ट्राई करना, ये मत देखना बैटिंग ऑर्डर ये है ना ही आपको ये देखना कि लास्ट मैच में इसको विकेट्स नहीं मिल रहे हैं, ओवर चार पांच कर रहा है, यानी कि मैं अक्षर पटेल को जरूर ट्राई करूंगा। ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है जड़े, इसीलिए मैं जडेजा और पांड्या को ड्रॉप करूंगा ग्रैंड लीग की टीम में, क्योंकि अक्षर पटेल को लूंगा तो दोस्तों एक को तो ड्रॉप करना ही होगा। फिर बात करते हैं बुमराह, कुलदीप यादव, दोनों को लेकर चल सकते हो, वीक टीम है, ऑल आउट होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे, तो इसलिए रिसेंट फॉर्म अच्छी है। और कुलदीप यादव तो चार विकेट पांच विकेट निकाला, जब अकेला बंदा चार चार पांच पांच आधी टीम को विकेट्स निकाला तो ऑलराउंडर की तरफ जाने का कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि पांच विकेट्स मान लो इसने निकाल ली, दो विकेट्स बुमराह ने और मोहम्मद सिराज भी दो विकेट्स निकालेगा, तो ऑलराउंडर में कोई एक ही बॉलर दो से तीन एक विकेट्स निकाल पाएगा, तो इसलिए ऑलराउंडर को मैं आज नहीं लेकर चलूंगा, खासतौर पर मेन मेन ऑलराउंडर पर। मोहम्मद सिराज भी अच्छे खासे पिक करेंगे, तीनों बॉलर्स को मैं लेकर चलूंगा। मोहम्मद सिराज क्योंकि ऑलराउंडर मैंने पांड्या और जडेजा का ड्रॉप कर दिया, तो मैं मोहम्मद सिराज को लूंगा, बुमराह को और कुलदीप यादव को, तीनों को मैं लेकर चलूंगा। तीनों ही अच्छी खासी है, आठ और तीन मैचों में छह विकेट है, वेन्यू पर थोड़ा कम है अगर बात करें तो सिराज की, ये बात आप ध्यान में रख लेना, चाहो तो सिराज की जगह पर जडेजा को ले सकते हो। बांग्लादेश के प्लेइंग इलेवन मेहंदी हसन मिराज, मोहम्मद नाम, लिटोन दास, साकिब अल हसन, तौहीद हिरोई। मुशफिकुर रहीम की जगह पर आपको यहाँ पर शमीम हुसैन खेलते हुए दिखाई देंगे। मुशफिकुर रहीम इस मैच के लिए अनअवेलेबल है, उनको बच्चा हुआ है इसलिए वो शायद आपको नहीं खेलते हुए दिखाई देंगे फैमिली में। तो आफिफ हुसैन, नौसन अहमद, तास्किन अहमद, शोफरुल इस्लाम, हसन महमूद, ये इनके प्लेइंग इलेवन। थोड़ी वीक टीम है क्योंकि मुशफिकुर रहीम नहीं है, Liton Das out of form में है और नजमुल हुसैन संतो इंजरी से जूझ रहे हैं, तो थोड़ी ही वीक टीम है, इसलिए यहाँ से चार खिलाड़ी ही लेकर चलेंगे। बॉलिंग की बात करें, साकिब अल हसन दस ओवर बॉलिंग करेंगे, कंफर्म है। तास्किन अहमद आठ से नौ ओवर, हसन महमूद आठ से नौ ओवर, शोफरुल इस्लाम सात से आठ, नौसन अहमद भी अच्छे खासे बॉलिंग ऑप्शन में रहेंगे क्योंकि इस पिच पर स्पिनर्स को हेल्प है और थोड़े टैलेंटेड भी है, काफी लो सिलेक्शन है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गए। और कुछ ओवर यहाँ से मेहंदी हसन मिराज भी आठ से नौ ओवर बॉलिंग करेंगे, यानी कि इनके पास छह बॉलिंग ऑप्शन है जो कि पूरे पचास ओवर आपको करते हुए दिखाई देने वाले हैं। अब यहां से कौन से प्लेयर्स ठीक करेंगे, मेहंदी हसन मिराज एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। देखो कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन नहीं है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा। हालांकि इंडिया के खिलाफ इसे बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस करता है, ये बात ध्यान में रखना। एक सौ बारह रन शायद इसने पिछले भी लगाए थे और एक शतक और इंडिया के खिलाफ ही लगाया था। उस टाइम इसके बैटिंग ऑर्डर आठ नंबर पर था, तब इसने शतक लगाया था। इंडिया के अगेंस्ट रिकॉर्ड्स अच्छे मिलेंगे इसके, आप देख सकते हो। हाँ, बेहतर का एवरेज है और चार विकेट्स भी निकाल चुका है। इन हेड टू हेड की बात करें, वेन्यू पर बीस का एवरेज है, खराब है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, चलता तो बड़ा स्कोर्स भी कर देता। एक अच्छा ऑप्शन जरूर रहेगा टीम में, तो उसको लेकर चलो। ओपनिंग करेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा, लेकिन बैटिंग से मैं पॉइंट्स नहीं मान रहा, जल्दी आउट हो जाएगा, अट्ठाईस तीस रन बनाएगा और बॉलिंग से एक आधा विकेट ले सकता है। यानी कि प्लेयर्स आप चाहो तो टीम में लेकर चल सकते हो, टीम में तो लेना ही है। कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा रिस्की रहेगा, मैं नहीं बनाकर चला। मोहम्मद नायब बैट्समैन में ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है, लेकिन यूज कैसे करें, इसको यूज करने के लिए कोहली को ड्रॉप करना होगा, रोहित शर्मा को ड्रॉप करना होगा और शुभमन गिल को ड्रॉप करना होगा, तब इसको हम अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। इतने बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करने की अगर आप हिम्मत रखते हो, अगर आप रिस्क लेने की हिम्मत रखते हो तो इसको ट्राई कर लेना। इक्कीस, बीस, अट्ठाईस, सोलह, अड़तीस स्कोर्स बंदा कुछ ना कुछ कर रहा है। अगर बीस, अट्ठाईस कर रहा, तीस कर रहा, तो यहां से चालीस कर गया ना, पचास कर गया ना, तीन चार परसेंट सिलेक्शन में एक अच्छे रैंक आने के चांसेस हैं। लेकिन यूज कैसे करें, दिक्कत तो यही है ना कि बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करना होगा। अगर आप एक को ड्रॉप करना चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो आसानी से इसको ड्रॉप भी कर सकते हो, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि इस पर रिस्क ले जा सकते, लेकिन ट्रम्प कार्ड की सूची में जरूर रहेगा। फिर बात करते हैं दोस्तों लिटोन दास, विकेट कीपर में ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है, इसमें काबिलियत है बड़ा स्कोर्स करने की, हालांकि बड़े इनिंग्स नहीं कर पा रहा, लेकिन ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर जरूर हो सकता है। विकेट कीपर में लिटोन दास की बात करें, ये जरूर ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है। पहला ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स बांग्लादेश की तरफ से लिटोन दास। साकिब अल हसन को तो लेकर चलना ही है, लास्ट मैच में तो फ्लॉप रहे थे, लेकिन इस मैच में एक विकेट निकाल सकते हैं, साठ के आसपास ये रन कर सकता है। सी एंड बी सी का ऑप्शन बांग्लादेश की तरफ से इकलौता है जो साकिब अल हसन होगा, टीम में कंफर्म लेकर चलना ही चलना साकिब अल हसन को तो। फिर दोस्तों हरदोई, लास्ट मैच में भी मैंने बताया था ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स होगा और ये काबिलियत है इसमें, पांच नंबर पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर गया, ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स आज भी होगा, इसका भी सिलेक्शन कम है, तो दूसरा ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो सकता है हरदोई। शमीम हुसैन उतना अच्छा पिक नहीं रहेगा, आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर भी छह नंबर पर है और बांग्लादेश के ज्यादा खिलाड़ी भी नहीं लेकर चले। आफिफ हुसैन को भी आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं, उतना अच्छा पिक नहीं रहेगा और आसानी से इसको ड्रॉप कर सकते हैं। नौशन अहमद बॉलर्स में अगर आप एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स को यूज करना चाहो, अगर स्पिनर्स को, हालांकि इंडिया स्पिनर्स को अच्छे से खेल लेती है, लेकिन यहाँ से इसको विकेट्स मिल सकती है, एक दो विकेट्स। टैलेंटेड बॉलर्स है और रिसेंट फॉर्म तो ठीक ठाक ही है, ज्यादा अच्छी तो नहीं है, देख लेना, बाकी उतना अच्छा पिक नहीं लग रहा तो ड्रॉप ही करके चलेंगे। फिर तास्किन अहमद, शोफरुल इस्लाम, तास्किन अहमद इनकी टीम से हमेशा विकेट्स निकालता है, तीन एक चार एक तीन बंडल में। शोफरुल इस्लाम भी विकेट टेकिंग बॉलर्स है और मेरे हिसाब से ज्यादा विकेट्स इंडिया के गिरेंगे नहीं, चार या पांच के आसपास गिरेंगे, जिसमें से मेहंदी हसन मिराज निकाल सकता है, साकिब अल हसन निकाल सकता है। तो ये दो विकेट्स निकाल रहे हैं तो एक ही बॉलर्स को बांग्लादेश की तरफ से ले सकते हैं, या तो तास्किन अहमद या शोफरुल इस्लाम। तास्किन अहमद थोड़े अच्छे खासे पिक रहेंगे क्योंकि ये पूरे ओवर करते हैं, रिकॉर्ड्स इनके अच्छे हैं, हेड टू हेड सात मैचों में चौदह विकेट है, वेन्यू पर भी अच्छा खासा है, तो तास्किन अहमद को ले सकते हैं। हसन महमूद पिछले मैच में मैंने बताया था ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकता है एक परसेंट सिलेक्शन में और तीन विकेट निकालेगा। हालांकि मैंने दो तीन टीमों में ट्राई किया था लेकिन उस टीम में मेरा कैप्टन नहीं चला, तो इसलिए आज भी हो सकता है, क्योंकि हो सकता है तास्किन अहमद विकेट ना ले पाए और हसन महमूद विकेट निकल जाए। अब दोस्तों स्मॉल लीग की टीम की बात करते हैं। विकेट कीपर में लोकेश राहुल, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है, चार मेंबर्स पांच मेंबर्स की। विराट कोहली, शुभमन गिल और रोहित शर्मा, तीनों इंडिया का मैंने चारों ले लिए टॉप ऑर्डर्स में। फिर बांग्लादेश की तरफ से हरदोई, साकिब अल हसन और मेहंदी हसन मिराज। मैंने ना तो जडेजा को लिया ना मैंने पांड्या को लिया।
बुमराह, तस्किन अहमद, सिराज और कुलदीप यादव, क्योंकि मैंने तीनों ही बॉलर्स को ले लिया। कैप्टन की बात करें कुलदीप यादव दोस्तों मेरे कैप्टन है, बंदा चार चार पांच पांच विकेट हर मैच में निकाला। वीसी बना सकता हूं मैं आज के मैच में शुभमन गिल को, साकिब अल हसन को, ये अच्छे वीसी के ऑप्शन है। बुमराह भी, लोकेश राहुल भी वीसी के ऑप्शन में रहेंगे। तो मैं किसको बना सकता हूं? साकिब को, शुभमन को और लोकेश राहुल को, इन तीनों को मैं सीवीसी बना सकता हूं। अब दोस्तों इंडिया फर्स्ट बैटिंग करते तो मैं इस टीम के साथ जाऊंगा, अगर टीम इंडिया चेजिंग करता है तो मैं कुछ चेंजेस करूंगा। लोकेश राहुल को की जगह पर लिटोन दास को लूंगा, इनकी जगह पर फिर मैं यहां पर जडेजा या पांड्या को लूंगा। तो ये मैं यहां से एक दो चेंजेस कर सकता हूं अगर टीम इंडिया फर्स्ट बॉलिंग करता है तो। अब दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो उसके मैंने कुछ ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स की मैंने बातें की हैं, चाहे वो ईशान किशन हो, चाहे वो हरदोई हो या और भी दूसरा ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स हो, आप उसको यूज कर सकते हैं। मैं उसी को यूज करते हुए अपनी ग्रैंड लीग की टीमें बनाऊंगा सारी की सारी, जो जो मैंने ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स बताए, बस कॉम्बिनेशन आपको अच्छे से बनाना होता है। हो सका आप लोगों ने वीडियो को अच्छे से लाइक किया, सब्सक्राइब किया और प्यार दिया, तो मैं फिर से आप लोगों के लिए और मैं खुद अपने लिए भी ग्रैंड लीग की तीन टीमें और किस प्लेयर्स को किस बात को ध्यान में रखते हुए मैं रख रहा हूं और किस ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स को मैं किस प्लेयर्स के साथ यूज कर रहा हूं और कैप्टन वाइस कैप्टन मैं किसको बना रहा हूं, तो उसके ऊपर एक वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा। हालांकि मैं पक्का नहीं कहता, लेकिन मैं कोशिश जरूर करूंगा अगर आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलेगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आज के गिव अवे की। तो आज का गिव अवे दोस्तों ये रहेगा कि साकिब अल हसन दोस्तों कितने रन बनाएगा और कितने साकिब अल हसन के फैंटेसी पॉइंट्स होंगे, सिर्फ आपको यही बताना है और आपको गिव अवे दे दिया जाएगा। अभी भी वीडियो लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक कर देना, Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।